पहले स्ट्रीम दिखो आई की नहीं आई वोगी स्टार्ट ठीक है मुझे है् को के तो ख्रांज पहहले ही पहले हैं मुझे बता है कि अग्या क्या हता है यह मरे पास यह बंदाओ प्रोक्ट बोलेंगे क्या निर्यक्षी और सिमिलरलि माना इन पत्थ यह है तो यह हमारे आपको पास क्या है प्रिक्टेंट तो एंध्यल्पी ओफट्स मायस नंटल qva reactants अगर एक से जदा रेक्टेंट हो नहीं कि इन फैल्पी यह समेशन खरद है एक से जदा क्या हो प्रोडक्ट हो तो सभी प्रोडक्ट की इन फैल्पी का सम कर दिए है इसको अंbaj добрobahn और च्यों सिमिलरली जो इसकी फ्रेकर जीए प्रेаровजी अपको पता निवी हुद्ध क्या है इन्फ devil निपक्र मै। सब्सक्राइब भी प्रियनर्जी तो इसकी अहमान लिया वो है जी पी क्या है इसके बताव क्या निकाल लो इन्थेल्पी चेंज तो इसकी इन्थेल्पी माइनस इसकी इन्थेल्पी बतौ हो वो मेरे पास क्या है डेल्टा जी इसके इंथेल्पी क्या बतौ इसके इन्थेल्पी चेंज और इसके इन्थेल्पी माइनस इसके इंट्रोपी वो तो डेल्टाइस है इसके इंथेल्पी माइनस इसके इंथेल्पी वो इंथेल्पी चेंज है और इस तो यह बता रखा हुई कि डेल्टा जी डेल्टा 1 Cinderella the 141ákšnč ti問題 nhoe स्वाचिज नीश्याइए करों मुफ यॉयुक्तिकposition के लिए अवे-ैक्शन गया है तो मेरे पास डिल्ट ऐस तो क्या हो मेरे पाला मतलब इन थेल रियक्शन क्या हो एक्जोथर्मिक क्या reaction एक्जोथर्मिक है तेक बात और ते तो अपको पता पॉजिटिव होते हैं अब अगर वाण डेल टैस्ट भी क्या है पॉजिटिव मतलब इन थेल्पि एक्षन सोरी इंट्रोपी चेंज गया reaction का positive मतलब इनकी entropy ज्यादा है और इनकी entropy क्या है कम है तो हम क्या बोलेंगे तो reaction तो एक्जूर्मिक हो लेकिन entropy change क्या हो positive entropy बढ़ने लग रही हो तो definitely यह negative यह क्या positive लेकिन यह positive है तो minus T से multiply होएगा तो अबर ओल तो मेरे पस डेल्टेज जी क्या एगा नेगेटिव ही आएगा इसन्ट इट तो यहां से बताओ हम भई क्या क्लेम कर सकते हैं बताओ यहां से हम क्या बोलेंगे कि हमारे पास बताओ क्या न चीए तो तब रियक्शन मेरे पास क्या हो जाएगी स्पॉन्टेनियस क्या हो जाएगी मेरे पास रियक्शन स्पॉन्टेनियस यह माले डेल्टैस तो क्या है नेगेटिव और डेल्टैस भी क्या है नेगेटिव अब डेल्टैस नेगेटिव है और डेल्टैस क्या है पॉजटिव यह पॉजटिव है शगल लेकिन टी डेल्टैस तो फिर क्या हो जाएगा और फिर है नेगेटीव है तो T kay lists करफिल जाएगी पॉजटीव जाएगी ना लेकिन यह multiply छोटी है और यह क्या है नेगेटीवμέगी अोनीय होग क्रफिलम है यह स्पॉंटेनेस ही होगा अब देल्टा जी भी क्या है in है डेल्ट सब्सक्राइब नी न मेंगेटिन न इगेटिव क्युचुट बनेर इनक्ट क्यु ए तो क्या हो जाएगा क्या यह पॉजिट्व तो फिर से delta G क्या जाएगा positive, तब भी reaction क्या हो जाएगी, non spontaneous, आगे आपको समझ में, अब अगर माँ delta G तो क्या है, positive, delta G तो क्या है, positive है, delta G तो negative है, और ये भी negative है, अब ये तो क्या चाहिएगा, कि delta G negative है, delta H negative है, लेकिन delta S ही माननो, ये भी negative, ये भी negative, अब ये देखना पड़े, अचलती किसकी है, अगर ये value बढ़ी आईगी, तो मेरे पास overall sum क्या आईगा, मतलब फर्ज करो ये negative है, और ये बताओ क्या, ये भी क्या है negative, अब delta S negative होना तो क्या होता है, reaction को non spontaneous करता है, ल अपने आप हो जाए, लेकिन अगर मान लिया, ये अब क्या बताओ, negative तो है ये, लेकिन इसकी multiply T से क्या है, वो छोटी बनती है, delta H से, तो this negative into minus T, number तो positive आईगा, लेकिन उस number positive से, ये number बढ़ा है negative number, तो overall reaction क्या आईगी, spontaneous ही आईगी, क्या ये reaction हमारे पास, कुछ बात आप को पले पड़ेगी बढ़ी, तो इस तरिके से हमें comment कर सकते हैं बढ़ी, कि जो thermodynamic requirement उस reaction की, वो क्या होएगी, isn't it, तो ये असान एक मुश्किल है, तो ऐसे हमें इस reaction की spontaneity पे comment कर सकते, तो हमको पता है, कि delta G क्या है हमारे पास, more and more negative, अब delta G का एक formula और भी होता है, tender state में क equal to minus RTLNK होता होगा, कि निया, बढ़ी, delta G क्यों होता है, अब delta G खुद ही negative है, delta G क्या है, अब अच्छा, तो LNK बतो मेरे पास क्या जाएगा, तो, delta G by minus RT आएगा, अब आप बताओ, अगर delta G बतो मेरे पास क्या है, negative आएगा, समझे बात, तो negative क्या हो जाएगा, positive, और delta G negative जितना बढ़ा होएगा, यह अब खुद कह रहे हो, delta G negative में जितना बढ़ा होएगा, उतना यह नंबर क्या होएगा, पॉजिटिव क्योंकि माइस माइस एंसलों के मेरे पास क्याएगा बड़ा नॉमबर और उत्रना जयता किसकी वैल्लिव आएगी एलन के की या के की आपका सकते हो इसका एंटी लोग कर दिए उसका एंटी लोग कर दियो तो आपको साफ दिख रहा है अगर डेल्टा जी मोर क्या होगा नेगटिव होएगा तो इसके की वेण spraying मोर और फॉजिटिव आईगी और के की वेखिटिव मोर फॉजिटिव आएगी कärekick otherwise पॉजिटी आईगी तो आफको पता है के क्या होता माले मेरे पास से क्या बना थे मेरे पासel इन Wheels बना है तो इसके लिए find constant क्या होता है भी कंसेंट्रेशन बई A की तोगर के ज्यादा आया है इसका मतलब बी ज्यादा बनता हो यह क्या होता है क्या यह दिड़ को समझ में तो इस त्रीक के सो बो feel है तो ज्याद की ज्यादा कॉन बर रहा ह को रहा है प्रोली और reactant क्या है कम बचा है निसमझे बात तो more delta j का मतलब क्या है more negative delta j मतलब क्या है higher value of k more negative delta j मतलब क्या है spontaneous बोलो भई और higher value आई k की value आईगी और higher k की value का मतलब क्या होता है ज्यादा क्या equilibrium की उपर ज्यादा क्या बना है product reactant क्या है कम बचा हुआ है अगे आपको बताओ आइने आपको यह है अब बताओ क्या कर सकते हैं यह पर अब क्या हमारे पास है कानेटिक रिक्वार्मेंट ओफ ए कानेटिक रिक्वार्मेंट फॉरे रियक्शन किसी रियक्शन की कानेटिक रिक्वार्मेंट क्या होती है कोई रियक्शन फास्ट होएगी की स्लो हैगी तो थर्मोडायनमिक रिक्वार्मेंट तो आपने बात कर ली होगी ना बात होई अब कानेटिक रिक्वार्मेंट में क्या होता है देखो थर्मोडायनमिक रिक्वार्म में आपने किन को इस्तिमाल किया था delta G delta H और delta S thermodynamic requirement समझने के लिए आपने delta G delta H delta S को consider किया है लेकिन कहा पर reactant और product के, reactant और है लेकिन अगर आप reactant अच्छा अगर आप इसकी enthalpy में से इस barking Marty minus करते हो थैंत कि क्या थे मानने लो sexual रुज़ चार क्या वई इन की एचर मानने उसी का माननो talented और भhighivi ऐस्रेंडर नहीं अरिर यह बतौः क्या हैमारे पास इसकी free energy क्या है जी-पी इस्की बतों ब्टक्य गे- है तो अगर आपने इसकी फ्री एंघी में से इसका इनर्जी मानस कर दी तो वो क्या फ्री Ɏनर्जी फ्री एक्षंघ वो डेल्टागे आपने इसके इंखसे इंखेठिन इसके इंख स्चालपी कर दी वो क्या हमारे प्लोभ ही वो डेल्टा ये हमारे पास फ्रीअ द्रीकशिन और इसके इंथे इंठहल्पी ळीड़ स्या है येज couple इसके इंट्रोपि में से इंट्रोपी डेल्टा ऐसे रीयक्शिन का तो इत्यती नोग पैरामिट्र आपने का थे तो यह मानो इसकी इसकी GP, GR, HR और SR क्या है? for free energy, enthalpy और entropy और इसकी बताओ, बताओ क्या क्या है इसकी इसकी तो क्या क्या है वही? बताओ, इसकी GP, HP और SP यह क्या है? हमारे पास जो क्या हमारा प्रोडक्ट उनकी फ्री एनर्जी जग्या आपको यह पर दोबार लिखता हूं मैं जीपी है एच पी और स्पी तो अगर आपने इन में से घठा अगर आपने इन में से घठा दिये ना तो वह इस्तमाल होते हैं बताओ कहां पर भई टर्मोडान्मिक रेक्वार्मेंट में और उस्तम और चलेंगे लेकिन भई यहां पर मारे पास इसको क्या बोलते हैं ट्रां टीजिएट याएक्टिवेटे कॉम्पलेक्स को पते हैं गलने पर जो इसकी आप बताओ और दॉट वह टो इसकी आ पशेयों इसको हम बोल दें, AC, तो यह क्या है मेरे पास? GAC, HAC और SAC, मतलब इसको बोल दो GT, क्या होई? इसको अब GT, HT, HT बोल दो, इसका मतलब क्या है? कि Transition State यहा, Activated Complex की Free Energy, Th disso, इन्द्रोपी, इन्टेल्पी औरिणिय्ट्रोपी, तो अगर आपने इसमें से यह माइनस कर दीना, इसमें से यह, इसमें से यह, तो इनको पता क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं, डेल्टा जी डैगर या स्टार क्या और ये क्या हो जाएगा डेल्टा एच डैगर या स्टार ये क्या हो जाएगा डेल्टा एस डैगर या स्टार क्यों तो ये जो पैरामेटर ना ये किसको डिसाइड करते हैं काइनेटिक रिक्वार्मेंट के लिए होते हैं किसके लिए क्य सेख़को होगे सिम्पल सी बात है काई टिक रीक्वार्मेंट का मतलब कि होता है कि रीक्षिन कि स्पीड कितनी है और यह बात किसे सीद अहीं होगी क्यों यह मेरे पास क्या है तो यह नहीं होगा यह उत्तना इस जील क्या हो जागी क्रोस स्थूज वस्तर क्या है गें रियक्शन नहीं आपको बेरी जीतना हाई होगा उतनी क्या हैं पास तो पुछ निए आपको तो आपने वैद की बार क्या करना है इनकी इन्टेल्पी free energy और entropy का difference note करना इन से और इनकी इनकी terms में क्या होगी reaction की speed को define कर सकते हो आगे आपको अब थोड़ा आपको या दो भई एक physical chemistry में थेयरी होती थी उसको क्या बोलते थे activated complex theory क्या या transition state theory उसका नाम होया करता इसन्ट इट नहीं आगर था क्या तो अब बताओ तो अगर मैं यह कहता हूं कि मेरे पास वही यह मेरे पास क्या है reactant यह मेरे पास क्या है माले यह मेरे पास क्या है और इस से बताओ पहले क्या बनके हमारे पास activated complex क्या होई फिर यह किसे मलता है into product और इसके लिए equilibrium constant क्या हमारे पास तो आप यह बताओ तो reactant से पहले क्या वनता है activated complex यह बहुत ही fast क्या है equilibrium यह बहुत ही fast क्या होई तो इसके लिए आफ क्या लेक सकते हो क्या आप इसके लिए equilibrium constant नहीं लिक सकते गया इसी concentration भाई इसी concentration बेसंट ट्योंट तो यह मारे पास क्या क्टार क्या इसका एक त्रियों कॉंस्टेंट अब आप ये बोड़ा आपको पता गए एक फॉर्मूला होता के का rt over nh कि राइंग नहीं आपको पता है rate constant का एक फॉर्मूला दिया था rt over nh into k क्या था हो ये rt over nh into k तो इस तरह है कि reactions के लिए जो overall rate constant होता है वो R T N H over into बोलो भई एक कुल भी हम का constant अपने आप उट करना है अब आप तो delta G क्या होता है यह एक कुल भी हम यह consider कर लेता हूं तो थेक है तो इसके अंदर आप यह बताओ LN K की value क्याएगी LN K star की value क्याएगी delta G star upon में R T का minus तो यहां से K star की value क्याएगी इसको साइड फेक होगे तो यही की power बताज है किसमें अगर आप LN को सेट सेटी हो तो जो साइड आपको पताने LN जब आप पोजिट साइड जाता है तो आप पोजिट साइड जो भी कुछ है वो power में convert हो जाएगा तो मेरे पास के star की value क्याएगी बतो E की power minus delta G तो यह आगए E की power minus delta G star by RT आगए मेरे पास यह पका तो इसको भाई आप ऐसे भी तो लिख सकते हो कि K is equal to RT over N ने चे 1 by E की power delta G star by RT इसका मतलब क्या है activation step की क्या बई माद जो मारे पास यह वाला step है reactant से क्या बनता है activated complex अगर उसका free energy बढ़ेगा क्या इसको मैं अभी निचे लिया इसको क्या यानि अगर energy effectution क्या बढ़े होगी अगर free energy effectution बढ़ेगी तो यह पूरा factor बढ़ेगा यह बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा गटेगा यानि reaction क्या हो जाएगी slow क्या यानि क्या reaction तो क्या हो जाएगी slow हो जाएगी isn't it और अगर हम यह कह दो कि न अब इस delta G को तोड़गे रिखो जाएगी तो नेगेटिव में को पावर होती है इसका मतलब यह बढ़ने से क्या होगा यह गटेगा और यह गटने से बढ़ेगा जब कि T बढ़ने से यह बढ़ेगा ती गटने से गटेगा अगर आपको यह लेकिन अगर मैं यह कहूं अब यह गहरता देल्टा एच माईस ती डेल्टा एस यागर देल्टा एस स्टार मैने से टेल्टा एस स्टार हो जाएगा तो मेरे पास क्या जाएगा तो के वैल्यूं क्या ज़िए R T over N H E की पावर फ़ले आपर इसको रिप्लेस कर दो इस से डेल्टा जी को बतो क्या हो जाएगा मेरे पास की डेल्टा H माइनस T डेल्टा S स्टार आगा ना अब इसको दो बर लिख दो गई तो कि इसको मैंसे लिख सकता हूं क्या E की पावर माइनस डेल्टा H बाई R T बतो यह माइस अंदर प्लस का हो जाएगा बतो क्या देल्टा S बाई R T T C T क्या हो गया cancel नहीं आपको और इसको थोड़ नहीं चे लिख दो इसको ऐसे लिख दो भई 1 by E की पावर डेल्टा इसंट इट अब आप मुझे बताओ तो हमको भई किसी रियक्शन की काइनेटिक रिक्वार्मेंट पे भी हम अब इसली बात कर सकते हैं आपको कैसे कैसे अब आप मुझे बताओ देखो अब कोई आपसे फ्री एनर्जी वाला पुछे तो यहां तो कैसे मेरे पास फ्री एनर्जी तो मैंने पढ़ लिया था यह बढ़ेगा तो यह गटेगा यह गटेगा तो यह बढ़ेगा अब सेम बात किसका होगा डेल टेज का अगर इंथ़ पी वेक्टिवेशन क्या मстаव इसकी और इसकी इंथर पी चेंज नि इसका और इसका इंथर पी चेंज अगर इंथल पी उसक्तिवेशन बढ़ेगी हो जितनी जयदा क्या ओगिएंथा जाया हो चीजिडनी उतना ही जुटनी ही क्या हो जायए प्र पर देखिए बढ़ें हैं तो पूर प्रट बढ़े गा न वह बढ़ेंगा तो बढ़े आके क्या होगा क्योंकिए इसके ये के इस फेक्टर के तो क्या है डार्यक्ट लेकिन ये की स्टैक्टर क्या है सबस्क्राइब निसम बाट तो देटाइच में से ये इसल्टाइब ने से फेक्टर बढ़ता है इसे लिम क्या बोलेंगे इंट्रोपी एपक्टिवेशन बढ़ने से उससे तो एकटिया हो जाएगी फास्ट हो जाएगी लेकिन इन थैल प्यूफ एक्टिविशन बड़ में से उससे रेट क्या हो जाएगी स्लो हो जाएगी ओके तो वह इस तरीक के से मिन के उपर कमेंट है कर सकते हैं नहीं आना ओके अब बता हम क्या पढ़ते हैं बई काइनेटिक एंड थर्मोडायनमिक कंट्रोल ओफ ए रियक्शन दब इससे पहले आपने क्या पढ़ते हैं थर्मोडायनमिक कंट्रोल से आप क्या समझते हैं ठेक है बात बोलो भई तो पहले बात करते हैं कि वही मान लिया हमारे पास दो प्रोडुक्ट है क्या हमारे पास वही मान लिया हमारे पास हमारे पास रियक्टेंट ए है और यह रियक्टेंट ए दो जो क्या है प्रोडुक्ट उनके अंदर कंवर्ट हो सकता है बी के अंदर भी और सी के अंदर भी लेकिन अगर मैं बात करूं थर्मोडायनमिक्स के लिए आज से इया अ यह थो आपको पता है रियक्शन थेर्मोडायनमिक्स अलग जो क्या होता है प्रोडुक्त उसको सपोर्ट करती ओ और कांज ये एलग को सपोर्ट कर सकती है आपको ऐसे इसे फर अगर मैं यह कहे दिता हूं कि यहां से यहां पर जाने की मतलों मैं कहे दो यह जो डिये जो क्या मेरे पस प्रोड़क्ट इसकी फ्री एनर्जी कम है किससे इसकी फ्री एनर्जी से तुम क्या बोले बताऊ गूँए यह मौस्टेबल हा न? लेकिन मैं कहा इसका barrier बहुत आई है तो kinetically तो support होगा नहीं लेकिन thermodynamic क्या होगा यह support होगा ना दूस तरफ मैं कहा जूँ मतलब मैं कहा जूँ इन दोनों में से more stable तो यह है वर यह क्या less stable तो thermodynamic की कौन support होगा B की formation support होगी क्योंकि B और C में से more stable कौन सा है B तो हम क्या बोलेंगे thermodynamic के लिए B support होगी बनना चाहिए तो मैं कहा जो A से B का barrier बहुत आई है क्या तो kinetically support नहीं होगा नहीं लेकिन A, C, B से बेशकन stable है लेकिन A से C बनने का barrier बहुत कम है तो सीकुम क्या बोलेंगी क्या है इसको बोले काइनेटिकली controlled product नहीं है आपको तो जब कोई reactant एक simultaneously एक से ज़्यादा reaction दे सकता हो निसम्जे बाद तो आपने देखना है कि thermodynamics किसको support करती है और काइनेटिक requirement किसको support करती है निसम्जे बाद भई तो अब thermodynamic requirement अगर भई अगर अब जिस अगर जिस reaction को thermodynamic requirement support करती है तो अगर वो क्या बन जाए ज्याद amount में वो क्या बन जाए बताओ भई ज्याद amount में तो क्या बोलेंगे इस थर्मो डाइनमिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट और अगर मान ले भई जो काइनेटिक requirement है वो support करती है जिस प्रोडक्ट को वो ज्याद amount में बन जाए तो हम क्या बोलेंगे इस काइनेटिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट अगर आपको इसको माँ आपको एक्जम्पल से पढ़ाऊंगा तो आपको बैटर पर ले पड़ेगा ओके अपने अंगर खा क्या स्टीम आपने जो भी यार खा हो अपना है इस पर कमेंट जरू कर दिया अगरे अब बताओ क्या है डिफ्रेंट प्रोडक्ट तो हमको हमने पहले देखना है और कई पर क्या होता है थर्मोडायनमिक्स और कानिटिक्स दोनों एक कोई सपोर्ट करेंगी तो बनना ही क्या है वही क्या बनना है मेजर वही क्या बनना है तो यहां पर मैं आपको केस दिखा रहा हूं कि thermodynamic support कर रही है और kinetic किसे support कर रही है यह फ्री energy क्या यह तो यह माले मेरे पास क्या है reactant और यह बताओ मेरे किसको सबस ने तो किस सबस्क्राइब है अब बतौत यहां पर का निट एक शुर्ट कर रही है किसको वह क्योंकि बेरियर कम किसका एक ऐसे सी बने को तुम क्या बोलेंगे यह सब्सक्राइब किसको मतब डेल्टा C स्टार कम है डेल्टा डेल्टा जी स्टार कम है डेल्टा जी बी स्टार से तंप क्या बहत करो एकाकम स्टार कम है India गयों ऐसके मुद्द ग्रिवे गाज स्टे Jeff ज्याद और डेल्टा जी कि में मेंने एपको तो stable को नहीं से thermodynamically B क्या है most stable है in comparison to C तो हम क्या बोलेंगे अरे भाई overall energy कम किसकी है overall energy कम B की न तो thermodynamics किसो support कर रही है B को क्यों बही क्योंकि B नीच्छे है नियर आपको तो B नीच्छे है C से A से ज़्यदा नीच्छे को है C की B तो thermodynamic support कर रही है B के बनने को लेकिन B के लिए barrier क्या ज्यादा इसन्ट इट और वही सी के बने क्या है कम है तो हम क्या बोलेंगे तो अगर तो सी को support कर कानेटिक्स तो जब आपको final compound बने ना तो आप जब reaction पूरी हो जाए तो आपको क्याना ज़रा reaction vessel में तो अगर आपको reaction vessel में क्याना ज़राए सी प्रोडक्ट जब तो आप क्या बोलोंगे कि reaction is कानेटिकली कंट्रोल और आपको बी जदम मिले बी का fraction क्या मिले ज़र तो तुम क्या बोलेंगे reaction is thermodynamically controlled निया आपको अब बढ़ा क्या हमारे पास पोलो भई हम पढ़ेंगे कि अगर यह उसकता क्या बारी कि thermodynamics और कानेटिक्स दोनों ही सेम जो क्या होता है प्रोडक्ट उसको सपोर्ट कर दें आपको कैसे कैसे फर एक्जामपल ही मेरे पास क्या है यह मेरे पास क्या है अब मैं यह कह देता हूं तो देखा जाए तो जो सी है क्या देखा तो एसे सी बनने का एसे बी बनने के मकाबले टेसे सी बनने का इसके मुकाबले बैरी बी क्या है कम है और मतंब डेल्टा gb क्या कि इस सी बनने संब्समिंद में है भाई कैसे बी बैरी ज़्यादा है यह बने सकानेटिक क्या सब्सक्राइब बनने का बेरी ज्यादा है तो हम क्या बोलेंगे सी क्या है काइनेटिक प्रोड़क्ट सी क्या है लेकिन बही और सी में से क्या सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर यहां पर देफिनिटल क्या होगा बताओ सी क्या बनेगा मेजर बनेगा तो आपको ऐसे ग्राफ देगा आपसे पूछ सकते हैं क्यों तो इसमें अपने की बीज़ा बनेगा निया आपको निया आपको हुई है ठेक है ओके अब बता हुम क्या पढ़ते हैं बही क्या हैमन्ड लेफलर पॉस्चुलेट तो इस टोपिक को हमने टोटल तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है पहले हम क्या पढ़ेंगे इन्टरपरिटेशन ऑफाां र click क्या पाड़ेंगें अब ग्रॉत के अब्ध़ disp ॉक्वाइ क्या पढ़ेगे तो पहले हमाज हमाज होईbrush क्योंछ पार्टा सप्चुलेट अब नद दिखो बऐ एक घॉत्कत यह है जो हम उसको आम तोर पे बच्चे गर्स पड़ते हैं वह होता क्या लाफफ़र पिंसिपल क्या कहता है आप ने पड़ा होगा ना अपकी वह क्लासिज में में सी बगर है में कि जब कोई रियक्शन प्रोसीड करती है क्योंकि जुआ इसकी जुरूत क्या पड़ती है क्योंकि ट्रांजिशन स्टेट को आप एक्चुल में सुलेट नहीं कर सकते हैं तो उसकी जुमेटरी को उसकी स्ट्रक्चर को हम एक्स्पेरिमेंटरी मालूम नहीं कर पाएंगे किसी मेथड से तो इसलिए में क्या चाए होता कोई नहीं कोई हमें कोई क्या चाहिए एडवांस टेक्निक है जिससे ट्रांजिशन स्टेट की जुमेटरी के उपर क्मेट किया जासके तो लैफलर प्रिंसिपल और हमन्ड पॉस्चुलेट दोनों ही क्या बताते हैं कि आप क किस तरीके से किसको मालूम कर सकते हो कि अगर किसी रियक्शन मेकैनिजम के दोरान आगर दो स्टेट कैसी होती है समझे बात बोलो भाई और नेरली सेम अनर्जी क्या बता हो भाई सेम इंटर कर नोवर जन गिलेंव ए प्रह पास को रियक्शन है हमारे पास क्या कोई रियक्शन प्रियक्शन ने आपको समझ में तो आप से आप फोटी मेरे पास क्या है रांजिशन स्टेट मैं तो इसकी जो श्रॉक्टर वएगी न तो कैजना अन्onatur ju स्ट्रॉक्टर्ट लगा था रहा है तो कहता है कि इन दोनों की क्या बहुत ही अगर दो कॉंजीकुटिटिव स्ट्रक्चर है क्या है दो कंपेरिबल एनरजी की तो कहता है इनकी तो क्या स्टक्चर को रिर औरनाई क्यों आपको बहुत ही कम इनरजी लगेगी क्या है हुआ है श्रॉक्षिक Иinde need टेट च постоянно और प्रोडक्त थेख बात नीरबाई को करा श्रक्टर होगी च भीनरजी में वोगत छो उसकी अनर्जी मेंbud इंतल्पी ट्रों। लगेगी उसके एनर्जी में स्टेट और नियर्बाई जो कॉंजिकुट इस्ट्रक्चर है उनके एनर्जी में बहुत थोड़ा डिफ्रेंस होगा तो उनको इसली इंटरकनोर्ट किया जा सकता है उनमें एनर्जी कम लगेगी कि यसे और सीचीज को लेफर ने कयसे डीया लेफर ने इसको एक principles लेफर फिनसेपल लेफर ने बोलान था कि बहूँ कोई बिक ऱुट रॉटन॥ा होग क्या होगी तो एक्विट्रौजिशन विट्रॉट्जिशन स्टेट उसके नस्टिक आपड़ेगा energy नस्टिक आ पड़े पूसकी स्ट्राइट की स्ट्रक्चर किसे रिजेंबल करेगी जो reactant या intermediate या product उस से energy में nearby है समझ के बात हुआ है तो देखा जाए तो यह दो आपका सकते हैं ट्रांजिशन स्टेट बोलो भई हाउ ग्रेट रिजैंब्लेंस टू लैस्टेबल स्टेट क्या देश्टेबल को जी किटीश टेट यह स्के मुकाबले बोस्टेबल इसके मेकाबल ये ट्रेबल तो ये लेस्ट्वा ये लेस्टेबल ट्राइब कि स्ट्रक्चर तो इसकी स्ट्रक्चर से इसके इस से वोगी किसके नजदिक होईगी स्वेकिता है इसके इसके energy में energy difference को कफी कम होईगा सुम्झे बात है इने डिफरेंस कम होईगा तो इनको कम effort लगेगा वो कम effort को रहे मतलब इनकी structure के थेक है उसको उसमें इंटर कंवर्ट करने में कम एनर्जी लगेगी कम एनर्जी लगेगी क्योंकि structure अलमस्ट क्यों निचे है similarity है ठीक है और लेफलर ने क्या बोल दिया स्ट्रें कैने सिर्ट अां उ小 स्टूर्य स्ट्रें तो बात यह की कह रहे हैं। इस्लिए कि जो है क्या पोट्तिते हैं हमने सबस्क्राइब कर चैअंक के बढी क्लInC Mart जर्ट Alp पड़ेगी तो यहां बताओ transition state किसे resemble करेगी product से यहां किसे resemble करेगी इस से और यहां किसी से ना करेगी क्यों क्योंकि दोनों कियां बहुत सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप ट्रांजिशन स्टेट की जमेंट कर सकते हो तो आपको क्या फाइदा होता बता हुआ जमेकेनिजम सा जो जने में हैंप में हो कि अखान इस अखान हे मुश्किल है ऑग अब बता हम क्या पढ़ते हैं बही कर्टिन हमत प्रिंसिपल तो बही इस टोपिक को हमने टोटल दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है पहले हम क्या पढ़ेंगे कर्टिन हमत प्रिंसिपल की स्टेटमेंट फिर तो हम क्या पढ़ेंगे डेरिवेशन ओफ कर्टिन हमत प प्रिंसिपल मैं आपको बताऊं यह जो प्रिंसिपल था है दो साइंसिस्ट थे ठीक है डेवीड यारोव कर्टिन और लुइस प्लैंक है मट थेक है तो उन्होंने जो कन्फर्मेशनल एक्विल्ब्रीम होती है क्या ा ऐक रस्टोक्चर एक ओलीूल के, च्न्फरेसीज़् प्रिंसिपल मिल rifhtaë फिर्ड़ोव्य थैखल सेंट्टेट्ट्स ठीक हों जोा है, थेखा बात, तो का बात, तो का लाए है, अच्था शे ज्टेस्ट, दी मुम्स्त्टेट्टेश व प्रोड़क्ट्स, अबटेंट फम में conformational equilibrium is independent of the relative concentration of participating conformers समझे बात मतलब अगर एक product दो confirmation में convert हो रहा है ठेक है बात तो तो क्या होगा तो जो दो नो confirmers भनेंगे ना आप बता क्या बनेंगे relative ratio of product obtained from a confirmation cream is independent of relative concentration of participating conformer and a function of free energy gap दोन्नो confirmers का दोन्नो का relative ratio होगा वो सिरफ किसके उपर depend करेगा उनको उनके बनने वाले जो क्या है transition state उनके difference कि किसके मेरे पास मेरे पास बताओ क्या है ए और बी नहीं मेरे दो है कि देखो क्योंकि एक हमारे पास कंपाउंड ए है वह लगा तर भी में कनवर्ट होता रहता है और भी लगा तर भी में कनवर्ट होता रहता है यह मेरे पास एक सिंगल यह मेरे पास क्या एक रियक्टेंट से कंफर्मेशनल एक कुद्रियम है यह मेरे पास दोनों रियक्टेंट के जहां पर एवना तालग प्रोडूक्ट तो कहता है डैसे कपन गया तो कहता है जो मेरे पास डियोक्त बनेंगे ना है कि उनकी जो कंस जो मतलब जो फाइनल लुक में रिक्शन पूरी होएगी तो तो डियोक्त मेरे पास क्या बनेगे जो प्रोड़क्ट उन प्रोड़क्ट्स का म्यूचुवल रेश्यों कांफर्मर्स की कंसेंट्रेशन पर नहीं करेगा कि हम नहीं किस रेश्यों में लिए थे वो डिपेंड रेगा उनके उनके C और D के बनने की जो क्या है हमारे पास ट्रांशिशन स्टेट्स उनके डिफरेंस के उपर समझे बात तो देखो पहले पर देखो लोगे मेरे मेरे पास यह है ओके तो A और B तो यह बता हमेरे पास क्या है क्या है और क्या मेरे पास यह पिंधी मेरे पास लिए है तो अधियर ऐसे बनेगा ब न था ना थो अधिटु अधियर में से और क्या बनता मेरे पास C और मतलब B से मेरे पास क्या बनता है D बनता है और यह माननो B से D बनने का क्या है Barrier फर एंदरजी Barrier Delta GV Star और A से C बनने का Barrier क्या है Delta G Star देल्टा जी अश्टार नहीं आपको तो कहता है D और C का नहीं आपको समझ में क्या B से D बनने का barrier तो ये है और A से C बनने का barrier मेरे पास ये हो गया तो ये कहता है कि इस में से घठा दो क्या इन्हें D बनने का जो free energy barrier है क्या D बनने के barrier में से अप्का गरो A बनने का barrier घठा दो ठीक है इस difference से ही क्या decide होगा कि D और B कितनी amount में बनेंगे उनका mutual ratio क्या हो और किसी बात की dependent है तो सब चेक कर लो भई पहले बताओ तो पहला पर बताओ कि हमारे पास क्योंकि A और B तो क्या हमारे पास equilibrium के इंदर न तो मारे पास कि A और B क्या होगी मेरे पास B बठा A होगी क्या हरे भई A B क्योंकि A के लिए मेरे पास यह क्या होगा अब पहले आपका मुरो आप सी के बने की रेट निकाल लो क्या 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 होगी क्योंकि तो क्या बोलेंगे डी सी बाइड टी रेवी सी के बने की रेट निकाल नहीं है तो सी के बने की रेट क्या होगी तो सी के लिए रेक्सेट कौन होता है इसे लिग देट रेक्सेट होने A होगा तो हम क्या बोलेंगे तो डी सीब्सक्न रेट क्या होगा नो क्या होगा बताओं के ए नि स्वरी के सी इंटू A के सीइंटू A हो जाएगा के इंटू एगन एक इसे लिख देगे को बात ने ठीक है अब बता ओ और डी बनने की रिट क्या होगी क्या के डी क्या होगी क्यों क्यों कि इसके लिए बता ओ क्या अप्रेक्ट के इन टू बी आ गया गया ना अब वकाम कोरो अब दूंदो ली के के सिट यह और के लिक्या लिखो rate constant क्या अब बतो K क्या आगरता मेरे पास क्या मेरे पास क्या आड़ता RT over NHE की power minus delta G star वो र्त आगरता न वोई तो तो K C बतो मेरे पास क्या हो जाएगा क्या KC मेरे पास क्या हो RT जासे यह जासे और C बनने का बैरी कितना है C बनने का बैरी कितना है दिखियो delta G delta G star नहीं क्या तो यहाँ पर आप क्या पटकर दोगे delta G star और KD बनने का बतो क्या है मेरे पास barrier RT over NHE E की power minus है delta GB star Y RT तो आपने के से और KD लिख दिए भई तो आपने आपर क्या पुट कर दिए KC और KD KD पुट कर दिए कहनी आपको के से और KD पुट करने के बाद उनके आप पहले आप इपने को multiply करो तो दिए इन दोने को multiply करों नहीं इनको भाग कर दो इसको इससे भाग कर दो कि सोरी सेकन्ड वाले को पहले वाले से बाद से Lord एक तो पहले डिया परट जाएगा ना − तो डी डी वाई डी सी क्या हो जाएगा कि अ है यापको अब यह बाई ए क्या होता है के तो मेरे पास डी डी बाई डी शी क्या है तो बतो, तो अबँगर आपने इसको इस से बाँ कर दिया तो, मेरे पास डीडी ydc बताओ क्या होगा मेरे पास ही kd by kc into क्या जाएगा k निया आपको क्योंकि b बजाए जाएगा मेरे पास ही तो बताओ अब kd और kc की value उठा के यहां से की यहां पूठ कर्ड़ जाए यहां पूठ करता तो के डी के की ते की भी और kd की और के डी की वी तो इनके बनने की रेट दोगी वहीं क्या होगा मारे पास प्रोडॉडक्ट रेश्यो इसको ऊपर ले जाओ बढ़े पावर मेरे पास क्या आया प्रोड़क्ट रेश्यों बता है क्या मेरे पास लिए बोलो भई तो हमारे पास बतो क्या एगा इसको आपने क्या पूट कर दिया बता हो गई अब मैं क्या बोला था की डिल्ट अबहुत इक हम है इंटरिशंत बहुत फास्त ही न मुसघ स ie का बहुत ही इस TIME तो ये बिल्कुल ना के बराबबर क्या अलमोस्ट ना के बराबबर भाई तो दिस – अधिस अगर आप ने यह gap करना है अगर आपने यह आप भून डल्टाइवा गई यょ लोस्ट को किसको बराबर बताugen किसके बताई हो जी ए और जी बी के डिफेरेंस के बरबर गया यह जी ए जी बी के डिफेरेंस के बरबर आ गया इसंट एट ने आपको समझ में यह ठेक है तो इस तरीके से आप तो सर्फिस के पर डिफेंड करता ही यह अखर्ट ने में अट प्रिंसिपल ना में अट आद इसको ओके अब बता हम क्या बात करते हैं भई methods of determination of organic reaction mechanism तो भई इस topic को हमने total 6 parts में divide किया हुआ है पहले हम क्या पढ़ेंगे product identification method फिर हम क्या बात करेंगे cross over फिर हम क्या बात करेंगे isolation आइसे topic labeling kinetic studies और क्या हमारे पास stereochemical analysis तो सब से पहले हम क्या बात करते हैं भई product identification method कई बारी क्या होता है कि mechanism mechanism मौलूम करने के लिए आप नहीं भई किस पर comment कर सकते हो कि जो मारे पास क्या बने final product उनको देखके आप इस पर comment कर सकते हो किसका mechanism क्या है आपको कैसे कैसे फर example अगर हमारे पास बताओ क्या ही एक बताओ अगर यहां पर आपने CL को अठाके क्या है क्या हुआ है क्या हुआ है आपने CL को अठाके बताओ आपर का जूड़ना आपने ओ एच है मतलब यह एक displacement reaction क्या ही है displacement reaction हमारे पास लिए ओके किनी आपको भई है क्या है क्या है वह इससे सवाल ही उठता है अब मुझे यह नहीं पता कि जो CL है जो ओच नेगटिव है क्या ओच नेगटिव है वह इसमें कैसे आया है वह इसन वन के थूँ आया है कि एसन तूँट्रू आया कैसे मतलब भई मतलब असोचेटिव पास्वेस्टिव पाथे से आया है को के अब एक बात मुझे पता है अगर यह एडिसोच असोचेटिव पास्टिव कहां पर आता है तो हमेशा ओच कहा पर आता है यहां पर ने था हमारे पास है यहां पर आए लेकिन अगर मैं यह मान लेता हूं कि इसमें डिसोशेशन होता है यह पहले आपर क्या होगा हमारे पास है यहां प्रफ्प आता आपर आता है यहां है यहां पर आता है ड्यर्ज्टिव आएगा फॉस्तिव आएगा इस इंट अब मुझे पता है क्यों की यह स्टेशन है क्या यह तो अगले स्टेप में डबल बॉंट कहां पर आएगा यहां पर आएगा तो सीच थ्री अगर सॉरी यहां पर लेया हो तो च्छ टू पोस्टी हो गया तो आपको दिख रहा हुई तो आपको साफ साफ दिख रहा है कि इस में क्योंकि हमारे पास दो क्या बनेगा इंटरमीडियट अगर मैं इसको डिसोचेटिव पाथ वे से फोलो करता हूं तो मेरे पास इंटरमीडियट क्या बनेगा कार्वो कट्टाइम और वह एजी लिए का सकता है बतो रेजोनेंस की वह जैसे पोजिटिव यहां भी होगा पोजिटिव यहां भी होगा लेगे में से यह पर ओच लगजेगा और वहां क्या लगजेगा हमारे फास तो यहां मैजर और यहां मायरे अची दूसरी तरह अगर मैं यह ना लेकिंगता अगर में शियली है लेता तो इससे एक्स क्लोसरी कौन सा बनना चीए था सिर्फ यहां हो इच बाला अगर सेंपल एसेंटू सोरी अगर सेंपल असोचेटिव पाथवे हो तो यह सेल टूटके यहां से लगो जे उससे टाइम पर यहां पर कौन जोड़ना चीए ओच लेंग उच दिख रहा है वई कि यह टूटक क्लोरिन यहां से निक ले था क्लोरिन यहां से निक ले दोनों ही क्या बर्णेंगे मेरे पास है रखेलों नहीं अपको कर बोकट नहीं वुनता तो इसमें ति को तो ऐसे हम कमेंट कर सकते हैं कि हमारे पास दो स्पीशिज है वो उसमें कौन सा एंट्रमीडियेट बनने लग रहे हैं तो ऐसे मेकैनिजम की ऊपर कमेंट किया जा सकता है ठीक है और फिर क्रोस ओवर एक्सपरिमेंट क्या क्रोस ओवर एक्सपरिमेंट कि इसमें क्या करते हैं इसमें जो अपने रियक्टेंट लिया है ना उसी रियक्टेंट से मिलता जूलता एक रियक्टेंट और लगा देती है क्या है इस यह पता करने में हैल्प मिलती है कि reaction हमारी intermolecular है कि intra molecular है यह आपको reaction intera है कि intra है जिसे आप यहाँ पर देखो यह हमारे पास हो तो क्या हमारे पास ही एथर क्या हमारे पास ही एथर ठेक बात तो यह हमारे पास हमाई एथर ओके यहाँ तो क्या हमारे पास ही होगा नैसे मारे पास यह अरे बोलो भई यह आगा हमारे पास इथर आगा अरे नहीं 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 स्वरी भई काँ पर गया इस पर नहीं यह हमारे पास बताओ क्या हमारे पास यह इथर है ठेक बात हम बतर अब आप अब बसक्त कर उस्का है अब आप इसी का एक भाई बंद ले ले लिटा इस लिए बाहिबंद और ले लिए इसमें यहां पर रखा है यह और रखा है इसमें यहां पर क्या है बई मैं यहां पर एक मिथाइल लगा हुआ है अब मुझे यह पता होता है इसको थोड़ा बई इसको मैं ऐसे हो जाएगा हमारे बस नहीं आपको कि सिंगल बॉंड है सिंगल बॉंड के बागए अब आप अगर मान ले यहां पर यह ना हो यह क्या नहीं हो यह सिस्ट्रियां पर नहीं होता तो अगर यह रियक्शन कैसे होती हो इंट्रा मॉलेकुलर से कैसे इंट्रा मॉलेकुलर से होती हो तो इंट्रा मॉलेकुलर से पता क्या हो जाएगा यह बॉंड का आ जाएगा यहां पर खुग सो i कि पॉर्ण चाहिए गा यहां पर आजयीगा यह सब्सक्राइए खुराघ widely यज्ड़ सब्सक्राइए पर और यह बॉल्ट का अपद आजेए गर के यह संट it, तो तो यह बोंड यहां से गया है तो यहां पर क्या हो गया अब यहां पर एक हैंच यहां पर एक हैंच यहां पर आपके समूझ में है अब उसके बाद प्रोटन हो जाए ट्रांसफर हो जाए यहां से अब है यहां से हां पर आजे तो यहां पर नेगेटीव हो गया मुछ पिण सबर्वेस कर गारे पता क्या और अब सागिए खिर ना मारे पास ही सब्सक्री और हमारे पास यह निकलिए हमारे पास है नियुरू अरयल एथर क्या दोस पीशिज लिए टा तो मुझे यह है अगर मैं ऐसी ऐसी दो स्पीशिज लेता हूँ है यह आपको सब्सक्राइब करता हूँ तो स्पीशिज लेता हूँ एक तो यह और एक स्पीशिज में यह लेता हूँ हेल्डेटरेटमाय तो यह तो यहां से जुट जाएगा ऑनाबर क्या जाएगा ओच अगर वोत प्रोलोलो ब nouvelles थे तो इससे मेरे पास यही बनेगा और इससे मेरे पास क्या बनेगा कि यह बन जाएगा कुन सा पर यहां taste कर रख़ा है यहां भी इंप को लेवल कर रख़ा फ्लिया है क्यों है थेक बाथ देख्ड हो इस से हो मेरे पास क्या बनेगा यह seven आघ तो इसमें क्या होगा तो इससे मेरे पास बताओ क्या बन जाएगा इसे बने गा हिसा एलकॉल हो रही है बतों मेरे पास क्या गता हं क्या बहुत आप है कि हमारे पास जैने इसे हैं बताइ कि यह कैसी हो अ यह करें इस कहा हैं più या य Holz इनडये पंस ऐसे न भी ऑन जी और इस से बतों मेरे पास क्वल जामारि जीगा क्या इस से इन और और इससे मारे पास यह बनेगा, isn't it, अगर यह कैसे होता है, बताओ, अगर मारे पास क्या होता है, इंट्रा मोलेकुलर होता है तो, ऐसे आएगा, isn't it, लेकिन फर्ज करो, लेकिन अगर मान लिया यह वाला कंपोनेंट यहां जुट जाए तो, कौन सा, फिल्ला मुझे पता है फिल्ला लियक कंपोनेंट, यह कंपोनेंट के यह premi नेगे बने पास tutti, लेकिन इंट्रा होता हूँ, क्या होता होगी पीनि सब्सक्राइब होता हूं इंटर। यह वाली स्पेश कहाँ जुडेगी बिना इसके अगर siya इस की दमाने mismo थो क्या है यह मैं इंटरा करेगाने लेकिस को सुट फॉन करवा था हूं तो क्या होगा इंटर सुटिर तो मैं इसको इंट कर रहा दूँ है यह बॉंड मैंने तोड़ दिया ठीक है तो कहां पर आगया बॉंड यहां पर आगया और यह बॉंड मैंने तोड़ दिया ने आपको समझ मैं और यह बॉंड में तोड़ दिया इसका मतलब इसके ऊपर जिसके ऊपर यह मिठा vita मतलब warto गए यह आपको समझ में कि यह आपको समझ में मतलब यह वाली स्पीशिश टूटकी उपर चली गई कौनसी इसे क्या बोलते हैं क्रोस आवर प्रोडक्ट मतलब यह चीज जो है यह यहां पर तो यहां के जुड़गी यह चीज यहां के जुड़गी और यह चीज आपको पता हुए कहां के जुड़गी यहां के जुड़गी तो क्या बनेगे लून क्रोस आवर तो क्या पतल लगा इंट्रा है क्या है इंट्रा है लेकिन यह वाला पॉर्शन कहां जाके जुड़गी इसके ऊपर और यह वाला कहां जाके जुड़गी इसके ऊपर तो यह थी निन भी रहेंगे मेरे पास अरे बोलो तो समझगे बही आगे cross over आए product तो क्या है एंटर है नहीं तो क्या था यह था आगे आपको तो इससे भी हम comment कर सकते हैं कि mechanism रहे कैसे हुआ है इसका भी पूरा मेकैनिजम आपको नहीं पढ़ा है मेरे आगे पढ़ाएंगा आपको प्रॉपड़ तो रिक्षितों नहीं आपको यह एक क्या है आई सोलेशन डिटेक्शन एंड ट्रैपिंग ओफ इंट्रमीडियेट्स बड़ा सिंपल है जिसे आपको पता है अगर माले हमारे पास कोई रियक्शन हो क्या फर एक्जामपल हमारे पास कोई एलकाइल एलाइड है तो उस एलकाइल एलाइड को आप सिंपली क्या उस एलकाइल एलाइड को माले यह मेरे पास CH3 CH3 और बी आर और आप इसमें OH-negative कर रहे हो और इससे बताओ मेरे पास क्या बन रहे हैं इससे मेरे पास यह बन रहे हैं CH3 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 और OH बन रहे हैं लेकिन आप इसके अंदर एक तर्श्री कार्बो कैटाइन को डिटेक्ट कर पा रहे हो क्या अन्मर से या दूसरी स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक के जरीए अगर आप टर्श्री कार्बो कैटाइन को डिटेक्ट कर पा रहे हो तो आपको पास उसके बन नहीं के तरीका है डिटेक्ट कर लेते हैं डिटेक्ट कर लेते हैं किससे बनाईए किसे आपको तर्श्री कर बो कैटाइन यह आपको यह एक क्या होती है मारे पास आइसो टोपिक लेबलिंग आइसो टोपिक लेबलिंग के जरीए भी आपको मेकेनिजम को समझने में हेल्प मिलती है अब को यह से कैसे देख वह ऐसे करते हैं इसको भई फर एक्जाम्पल कि आप यहां पर देखो है कि यह बहुत है अब मुझे यह नहीं पता कि यह बॉन टूटा है कि यह बॉन टूटा है क्या मुझे बता अब हो सकता है यहां पर अब यह बॉन टूटा है क्या होगा मैं क्योंकि ओ ऐटिंग वाला भी तो है कौन सा कि यह आपको समझ में यह बॉन टूटे इस रह इसा यह बॉन टूटे तो प्रोटन तो यह क्या है मेरे पास ही तो है मतलब इस से यह बन गया तो यहां पर c5 h 11 अलग होगा ना क्या बई मतलब c5 h 11 ओ निकलता एक तो है एक तो c5 h 11 ओ निकलता है और यहां पर क्या बचता मेरे पास ओ नेगेटीव बचता है क्या और इसको देखने कई तरीक्श के हैं क्या इसको देखने कई तरिक्वे हैं तो अब मुझे यह नहीं पता कि यह बोन टूट के अब बहुत सब देखो अब फर्स करो यह बोन टूट जाए तो क्या बन गया मेरे पास अब यह बोन टूट जाए तो C5H11 पोजिव हो गया न C5H11 पोजिव और उसने बताओ फिर क्या किया वाटर का उसने क्या ले लिया OH आगे आपको तो उस टैम पे ओ कहाँ पर उता C5H11 के अज़िव हो था न पूजिव लेकिन अब अगर यह बोन टूट ता क्या होता है यह बोन टूट जाए इसंट इट और और तब बताओ क्या होगा है मारे पास और यह यहां से क्या ले लिए बताओ भई इसमें से क्या ले लिए रोटों तो यह बताओ क्या निकाल लिए हमारे पास क्या होगा है यह बताओ यह बताओ क्या होगा हमारे पास क्या बई यह बालबों टूटा है और तब यहां पर को ना है हमारे पास और उसने प्रोटों रिलीज कर रखा है नहीं आपको सूझ में तो ऐसे आप कमेंट करते हो बई कौन सा बोंड कौन सा बोंड नहीं टूटा है और से फिर मेकेनिजम समझिने में हेल्प मिलती है तो यह बोगे का इन दर ना में आपको होगे काइनिटिक से कैसे हैल दो फर एक्जाम्पल अगर मेरे पास यह है CH3 CH3 और CH3 को कि और यहां पर लगा विर अप्रसमें क्या है ओच नेगेटिव प्रसमें क्या है तो अगर मान लिया अब हो सकता है यह यह तो क्या हो ऐसे पासिस हो होगा इसमें चार क्यों पहले कुछ जुड़ेगा ओच तो कोडिशन क्या हो जाएगा पांच और यहीं क्या हो मारे पास रे डिट्रमाइनिंग स्टैप तब बताओ आपके पास इसका ओडर कहना चाहिए तो अगर दोनों जुड़ते और पहले क्या बनता हो मेरे पास पहले म मेरे पास में तो क्या बनता हो भई ट्राइगोंडल बाई पिरामीडल स्टीट मिठाइल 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 यहां कौन है बोलो भई बी यार और यहां कौन है ओच नहीं आपको और तो इसमें से बाद भी मुटा फिर को निकल जाए यहां से बी और नेगेटिव तो मेरे पास क्या बन जाएगा अल्कॉल तो यह एक्स यह पास यह बोल दो कि इस वो निकल गया पहले असे को निकल जाए तो पहले बहतो मेरे पास क्या बनेगा CH3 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 CARBOCAT TIME यहां से भी यहार निकल गया ना अब अगले step में कोन आएगा OH तो अब मैं कहूँ यहां पर तो यह क्या है SLOWEST और यहां पर यह बताओ कौन सा मान लिया SLOWEST यहां पर तो यह वाला क्या है SLOWEST और यहां पर यह वाला क्या है SLOWEST तो आप यह बताओगे order क्या है यहां तो यहां मैंने आपको पताओ था ना कि elementary step को order होता है elementary step में molecularity order क्या होता है एक ही होता है तो इस SLOWEST step को मैं इस SLOWEST step में यह बनाने के लिए कितने species इस्तमाल हो रही है दो एक और दो तो यहां पर order भी क्याएगा double order यहां पर क्याएगा डबल आएगा लेकिन यहां बता भी क्या मरपस यहां पर order क्या single आएगा क्योंकि पहली step में अस्टूट सा बस है तो अगर rate सिर्फ कि इसके पर डिपेंड करें इसके उपर तो क्या है dissociative path रही इसके आप कमेंट कर सकते हो बई मैं कहने मतलब कानिटिक स्टूडीज के जरीए भी कमेंट किया जा सकता है एक हमारे पास क्या होता है stereo chemical analysis क्या बई इसके जरीए भी आप इस बात के उपर मालूम कर सकते हो बई कि order कैसा होगा होगा आपको कैसे कैसे stereo chemistry से मालूम कर सकते है for example अगर माले मेरे पास एक chiral alkyl halide क्या अगर मेरे पास एक chiral kya halkyl halide CH3 माले मेरे पास chiral kya halkyl halide होई मेरे पास ओके तो ये वह तो कौन है CH3 ये कौन हमारे पास ethyl और ये बता हमारे पास क्या प्रोपाईल और ये मेरे पास क्या है आप न्युकलीम फाइल भाइब अब अब फर्ज करो यहांपर तो क्या होता हो निकुलीम पाइल म épुछ रहा हमते हिले आहांु आहां से हखाय को पमक्लिदख शिंञाऊ हैं outta मेरे पास क्या बना कार्भो कार्ग कटाइन में में भी आउतना है तो एक आई सम अ को इखाँ अगर ये डिसोर्षाेटी पास्वे से दिशोर्षा माष्भी से ख्लो हता है डिसोर्षेटी वास्वे भी होता है निकल गया यह तो क्या आपक है क्याब अब एंता प्लॉत निनील जो नंतरिक पूं आप याँ से और यहा आप है chyba दो इस रए है जो कार्ब कटन किसी भी साइड से टैक किया जा सकत hàng क्या पिक बेंगे मैं इड्न नॉय करना फिट्वार्ट्ट डि Start दूसरी तरफ अगर क्या होता होता हो दूसरी तरफ क्या होता अगर ये असोशेटिव पाथ वे से होता क्या होता तब बताओ क्या होता हमारे पास अब ये क्या मेरे पास एंट्रिंग ग्रॉप तो ये इस साइड से आया तो पहले क्या बनता ट्राइगों और ये निकल जाता में पास क्यों था सिर्फ क्या मता इन वर्जन सवारक रेक्शन मिश्चर की उसको देख के वह में कमेंट कर सकते हैं क्या बना होगा इसंट इट अव तो क्या मारे पास हां क्या एक या मद इवा सरफ पल लपड़ गी ना इस ठीए के अब बता हम क्या पढ़ते हैं भई आईसल तो पल एफेक्ट तो भई इस ठीए को हमने टोटल दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है हम क्या पढ़ेंगे डेफिनेशन ओफ आईसल टॉप एफेक्ट तो पहले हम क्या बात करते हैं डेफिनेशन और देखो जब आपकिसी रिएक्शन का मेकैनिजम पढ़ते हो तो आपने एक बात देखी थी कि वहां पर हम कई बार क्या करते हैं कि कौन से बॉन टूटते हैं कौ इसको भी लेबल कर दिया तो इससे आपको मेकैनिजम समझें मिलती मिलती है यह पाया गया है कि रियक्शन के दोरान अगर आपने आईसल टॉप कर दिया इसी गृप को ठीक है बात तो उससे उसकी रेट में असर पढ़ जाएगा अम तोर पे आपको पता है आपको जाए और नॉबर टॉप कह रहेंगे सही में रहेंगे इस न्यूब्स घलग मास जाएगा ना से यह कैदेगा अलगर Usually देगा तो इपाया गया है आइसोटोपिक का लिए अगर आपने क्या कर दिया है सब्स्ट्ट्ट्टूट ठीक है तो rate of reaction बदल जेव सुम क्या बोलेंगे आइसोटोप effect ठीक है बात और क्योंकि यहाँ पर rate की बाद चल रही है तो इसका असलिए नम तो क्या होता है का इनिटिक आइसोटोप क्या बोलतें इसको के आइए का इनिटिक आइसोटोप effect क्या होता ही है बतो यह क्या है आइसोटोप आफ रेट जब आपने क्या लिया है light ratum उसके अंदर और पर क्या मापास यह heavy ratum क्या नहीं आपको light ratum and heavier ratum और मैं आपको बता हूँ भई यह बतो क्या हैगा अच्वा कहोँगे the variation of rate of reaction because heavier isotopologues have lower vibration frequency relative क्या होंगी जदा क्या होंगी बोलो भई क्या होंगी यह बहीं frequency and can easily be rationalized quantum mechanics greater energy is needed for heavy isotopes to cross transient state क्या यह नहीं rate क्योंगी slow हो जाएगी क्या heavier में rate क्योंगी slower लाइट में रेक्टेंट मोलेक्योल को ट्रांजिशन स्टेट से क्रोस होने में ज्यादा energy required होती है अब अब को पले पड़ गी तो इसलिए इसकी बताव लाइटर की क्या है इसका मतलब क्या होता है बोलो भई जब जो जो labeled है उससे ही जुड़े वे bond तूटे हैं क्या अगर reaction के दोरन क्या होता है को रेक्शन चल रही है तो अगर आइसोटोपिकली labeled atom के ही बॉण्ड तूटते हैं तो इसको हम क्या बोलेंगे प्राइमर इसोटोप ऐफेक्ट और इसकी वेल्यू क्या थी कफी ज्यादा आती है इसकी वेल्यू होती है किनि आपको में समझे बात कि बताओ है इस पर बता हम भाग सकाता है ऐसे कि आप सेखेंडरं री हाई सप्रीक्षा तर्सक्राइबर्ड और विंस्या थैंदर जो बॉंड बेकिंग होई है बॉंड बेकिंग होई है जो बॉन पनी है अगर हमारे आइस टूपिकली लेवल्ड зайक्टम का बॉंड नहीं तूटा है उस से नेक्स्टक नहीं है ऑलो भई ओ एटीन कर रखा अपनी आपको समूझ में एकस एच नहीं आपको अगिर यह बॉंड तो क्या बोलेंगे इसको ? प्रामेर शुख एक्ट और वेल्यू क्या इससे जदेगी ? और यह तो क्या बोलेंगे इसको ? सेकेंडर शुख बोलेंगे इसको ? यह आपको ध्यायन रखियो secondary isoto effect are much smaller in magnitude then primary isotope effect. 2 secondary isotope, लेकिन Deuterium case में कहा तक हो सकता है? 1.4 तक क्या भई? 1.4 तक क्या भई? 1.4 तक निया आपको? अचाहिए बता हम को रता हूँ भई? अगर हमारे पास value greater than 1 आए तो क्या बोलते हैं उसको? normal kinetic isotope effect क्या? लेकिन less than 1 आजयतुसकों क्या बोल देंगी? inverse isotope effect बोल देंगी उसकों, पटले उसको आपर हमसे भई? ठीक है जो होगी, क्नेक्ट होगी, कोई बात नहीं? okay अब बता हम क्या पड़ते हैं भई? effect of molecular structure on reactivity of organic compounds तो भई इस topic को हमने total चार पार्ट में डिवाइड किया हो, पहले हम क्या बढ़ेंगे? structure and reactivity of organic compounds क्या होती है? फिर हम क्या बढ़ेंगे? बोलो भई? impact of resonance structure ठीक है? फिर क्या हम बात करेंगे? inductive effect फिर क्या हमारे पास steric effect ठीक है? तो पहले हम बात करते हैं, structure and reactivity मतलब क्या होता है? structure and reactivity का मतलब क्या होता है? देखो, जो structure होती ही न, उससे कई बाते decide होती है, एक तो उससे decide होती है, reduce activity, क्या? attack कहाँ पर होएगा? दूसरा, कई बारी क्या होता है, आगर आपके पास कोई particular molecular structure है, वो एक particular reaction देने लग रहा है, ओके? तो structure में आपने कोई group change कर दिया, तो उस rate of reaction बदल जाएगी, इसको हम क्या बोलेंगे? effect of structure on reactivity, क्या? effect of structure on reactivity, बोलो भई? को आपको कैसे कैसे, for example मेरे पास यह CS3, मेरे पास है, क्या मेरे पास है, है मेरे पास है, और यह BR है, अब मान लिए यहाँ पर dissociative pathway होता है, मतलब पहले BR यहाँ से निकल जाता है, बाद में कोई group आता है, तो अगर में जितने नहीं जादा है, आपर क्या लगाँगा? मैं लिए मैं यह पर इता है लगा दिया, तो रेट बट जाएगी, एक और इता है लगा दिया, और बट जाएगी, एक और लगाए, क्यों हो भई? आपको साफ़ दिख रहा है क्यों की, यहाँ पर dissociative pathway हो रहा है, तो यहाँ पर bond, sorry, coordination number कम होना है, coordination number 4 से क्या होना, पहले step में? तीन होना भई, तो जितनी भीड होगी, उतना इस group का टूटना क्या हो जाएगा? easy नहीं जाएगा, उतना इस group का टूटना क्या हो जाएगा? easy, इसलिए तो क्या करेंगा मैं यहाँ पर? यहाँ आपको समझ में, यहाँ आपको बताऊं भई, for example अगर मेरे पास है, यह है जैसे, मेरे पास CH3Cl है, CH3CH2Cl है, तो यहाँ पर सेल टूटना क्या होता है? easy होता है, लेकिन अगर मान लिया, किसी reaction में सेल टूटना है, तो यहीं पागर मैं इसको भई, बैंजीन से लगा जता हूँ, किससे? बैंजीन से, तो resonance की वजए से, यह बैंजीन सेल टूटना क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा, बात आपको पहले पढ़ रही है, नहीं समझे बात, तो अगर आप structure को बदल देते हो, अगर substrate की structure में minor difference करने से, क्या, करने से, उसकी rate of reaction बदल जाए, reaction की, तो हम क्या बोलें, क्या ही है, reactivity, इसको बोलते ह आपको यह, तो बता हो, बोलो भी तो पहले पापस क्या बता हो भई, impact of resonance, effect on reactivity, तो resonance से क्या होता भई, resonance कई तरीके से effect करता है, reactivity को, अगर कोई bond टूटना है, आगर rate determining step में कोई bond टूटना है, और resonance की बज़े से, क्या bond क्या सिल कर ले, double bond character, तो बदल बद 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 हो जाएगा, तो टूटना क्या हो जाएगा, मुश्किल, तो reaction क्या हो जाएगा से लो, निया आपको, या फिर्मान लिया, resonance लेगिन या फिर्मान लेगा वही, जिस पर, या नि के, जहाँ पर, कोई attack नहीं हो, कोई attack तो, लेगिन ray determining step में, ray determining step में, जिसको attack करना है, क्या, उ लिए बैंजन निंग है निए आपको इसमें बई रिजन टेक करना आई एक देंसटी की जगया पर आपको पता में आपको पड़ाया था ना अब अगर जो गुरूप लगा हमें पर गुरूप लगा दें उसके पास क्या हो मैने सार इफेक्ट तो बैंसटी कहां से कहीं अगर प्लस वाला तो बढ़ा देगा तो इस सब्सक्राइब को समझ में यह फिर मैंने आपको पड़ाया था कि जो गुरूप होते हैं और फोर पैर डारेक्टिंग होते हैं नहीं आपको तो गुरूप लगाने से रिंग के अंदर पांच साइट के ऊपर बराबर डेंसटी मैनस तार वाल क्या करेंगे और तो पैरस इंस्टी खिच लेंगे दैंस्टी का मचेगी मैटा पे तो दैंस्टी वाला तो कोई होगा हो दो ना कंट्ट करेगा कोई अलेक्ट्रों फाइल कॉंटक करेगा मैं रिए आपको समझ हमें रिफ्र न्यू कली फार इंटक करना कांट करेगा और रद फो पे लेगिन हमेर कोई मता मैं अब्ट अट डायक्टिंग कौना है है वो तो क्या करिएगा। वो देंस्टिन खीच लें मिजसें। बतारा हूण सुआ है एक और खोर प्यार क्या करते हैं DIRTING ट्री आ घर में टेंगे अगर तो टेग पर आ पहरा प Chap हांपर और खोर में अभी होगा और तो पहर से खीच लेंगे तो अटेक कांपर वो इल्ट्रोफाइल का मैं दूइक लिए फाइल के लिटा हो जाएगा ने आपको थो नहीं से फर्ख पड़ता है एक हो तमारे पास है इंडुक्टिव इफेक्ट का अभी मांनों जिसने अटेक करना है वो इल्ट्रोफ वह एक्ट्रोफाइल है अब एक्ट्रोफाइल कहा थेकर गाई यह वास एक्ट्रोण ज्यदा होंगी निसम्जी बात तो जिस एक्टम पर टैक होना है उसके साथ हम क्या जोड़ी एक्ट्रोण रिलीजिंग ग्रूप तो देंस्टीप आदेंगा न उसकी ऊपर भई तो टैक् लेकिन अगर कि अने टैकराएल नुकलियो फाइल ने के लिए आपको तो माले कार्वर कैया मेरे पास है इसके अट्या को रहे है नुकलियो फाइल टैक करेगा तो जितने आपर क्या लगा हूँगा एलेक्ट्रोण रिलीजिंग गूरूप वो देंस्टी घंगे इसके ऊप करेगा नहीं आपको वह से खिच लेंगे है इस पर क्या हो जाएगा पहले पॉसितिव है रेट जोड़ियों और ऑगिस से लिगे और पॉसितिव हो गया तो नुकलिव फैल्टेक करना क्या जाएगा इजी हो जाएगा आपको यह तो इसे भी एफेक्ट पड़ता है यहां पर मैंने बहुत दे रखेंगे अच्छा एक होता हमारे पास स्टैरिक एफेक्ट क्या कई बारी क्या होता है कि मानले किसी गुरूपने टेक्ट करना है क्या हमारे पास को पर्टिकुलर सबस्ट्रेट है और रेट डेटर्माइनिंग स्टैप में क्या रेट डेटर्माइनिंग स्टैप में मानले गुरूपने टेक्ट करना है ठेक है बात मतलब अटेक वाला गुरूप अटेक होने वाला स्टैप ही कह है रेट डेटर्माइनिंग स्टैप तो सबस्ट्रेट में आटक का होई A तो अट्यक के पर शमनली 10 मानलिया अनम कोई गुर्पीं होता है तो जितनी Sun मान लिया डटिरबैनिंग स्टैप में क्या रखा है कि एक गृप को टुट के जाना है तो एक तो वह गृप यहां 세 जाये कहांसे बही एक तो गृप का टूटना यहां और यह बताओ कहां से छूटना पर होगा यह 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 चीड करने की च्छाह यहां पर क्या होगी ज्यादा क्योंकि है लगे टो अरलिख मिलेगा यहां भी मिलेगा नहीं आपको समझ में लेकिन जदा का मिलेगा बता हो यहां पर जदा जदा भीड़ को तो यहां पर रेट करेगी इस से नहीं तो अटेक था बदल जाएगा निया आपको माले एक बहुत ही क्या है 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 बहुत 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 है बहु तो ध्यान रखियो, sterics जिस तरीके से भी क्या होंगी, rate determining step को हमेशा minimum, minimum 30 sterics क्या करेंगी, support क्या, rate determining step क्या करेंगी, minimum sterics हमेशा क्या क्या करेंगी, rate को support करेंगी, और maximum steric measure rate को oppose करेंगी, अगे आपको ये, ये general term थे हैंगी भाईए